अस्सलाम वालेकुम आज हम आपके साथ शेयर करेंगे K F C style chicken popcorn recipe. ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी एंड टेस्टी बनेगा। तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा, जितने देखने में टेस्टी लग रहा है, उतने ही खाने में लजीज है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने चार ग्राम बोनलेस चिकन लिया है, जिसका हमने इस तरह से छोटे छोटे पीस बना लिए हैं और चिकन को हमने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और इसका सारा पानी यहाँ पर हमने ड्राई कर दिया है। तो इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर ऐड करेंगे हम हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, यानी ब्लैक पेपर पाउडर। और इसी के साथ यहाँ पर ऐड करेंगे हम लाल मिर्च का पाउडर। तो यहाँ पर हमने हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम लाल मिर्च का पाउडर लिया है। आप चाहे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग में रख सकते हैं, अगर ज़्यादा तीखा पसंद हो तो। और इसी के साथ नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और वन टीस्पून हम यहाँ पर ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। और सभी मसालों को अच्छी तरह से चिकन में मिक्स कर देंगे, जिससे सारे मसाले जो है अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँगे चिकन में। और चिकन को हम मैरिनेट कर देंगे तीस मिनट के लिए। तो अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब इसको हम आधे घंटे के लिए रख देंगे मैरिनेशन के लिए और इसका एक हम बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो टेबल स्पून लेना है भरकर मैदा और आप चाहे तो इसमें कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ हाफ़ टी स्पून यहाँ पर हम लाल मिर्च लेंगे और हाफ़ टी स्पून यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर लेंगे, यानी ब्लैक पेपर पाउडर। और नमक हम यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग ही यूज़ करेंगे, क्योंकि नमक हमने चिकन में भी ऐड किया है तो यहाँ पर हम नमक की क्वांटिटी थोड़ी कम ही रखेंगे, नहीं तो नमक तेज़ हो जाएगा। तो अब सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक कप पानी लिया है। तो इसका हमें एक थिक बैटर बनाना है। बैटर ज़्यादा पतला नहीं बनाना, थिक बैटर ही रखना है हमें यहाँ पर। तो जो कप हमने पानी लिया है वो हमारा पूरा ही पानी यूज़ होगा। एक कप पूरा पानी यहाँ पर हमने लिया है। तो देखिए इस तरह से थिक बैटर हमारा बनकर तैयार हो गया है। और चिकन को भी हमारा आधा घंटा हो गया मैरिनेट किए हुए और चिकन बहुत अच्छी तरह से मैरिनेट हो गया है। तो अब हम यहाँ पर Chicken Popcorn बनाने की तैयारी स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने दो टेबल स्पून लिया है मैदा और इसी के साथ यहाँ पर हमने जो बैटर बनाया था मैदे का वो भी ले लिया है। तो अब हम इस तरह से चिकन के पीस उठाएँगे एक एक और मैदे की कोटिंग अच्छी तरह से चिकन के ऊपर कर लेंगे। तो इस तरह से चिकन के ऊपर जो हमें मैदे की अच्छी तरह से कोटिंग कर लेनी है, जिससे जो है सारे मसाले जो है अच्छी तरह से चिकन में चिपक जाएँगे और एक अच्छा सा पॉपकॉर्न वाला अच्छा तरह से पीस निकल कर आएगा। तो देखिए इस तरह से हमने अच्छी तरह से मैदा लगा लिया है, कोट कर लिया है और अच्छी तरह इसका मैदा भी झाड़ देना है यहाँ पर। तो इसी तरह से हमें जो है यहाँ पर सारे पीस तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पर हमने मीडियम हॉट ऑयल गरम कर लिया था।
तो मीडियम हॉट है हमारे यहाँ पर ऑयल। तो अब हम यहाँ पर चिकन के पीस ऐड कर देंगे और इसी तरह से हम चिकन के पीस ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे अच्छी तरह से जब तक कि एक साइड अच्छी तरह से फ्राई ना हो जाए। तो सारे पीस को यहाँ पर ऐड कर देना है और इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमने सारे पीस को ऐड कर दिया है और जब तक कि एक साइड अच्छी तरह से कलर ना आ जाए, जब तक इसको हम चेंज नहीं करेंगे। तो यहाँ देखिए एक साइड से जो है अच्छा सा कलर आ गया है और अब दूसरी साइड हम इसकी चेंज कर देंगे और बहुत ही अच्छे और क्रिस्पी एंड टेस्टी हमारा KFC style chicken popcorn बनकर तैयार होगा फ्रेंड्स। तो इसी साइड से हमें फिर दूसरी साइड को भी फ्राई करना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। मीडियम फ्लेम पर ये ज़्यादा अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड से जो है चिकन हमारा बहुत अच्छी तरह से तैयार हो गया है। तो अब हम जो है चिकन को बाहर निकाल लेंगे और बहुत ही अच्छा क्रिस्पी हमारा Chicken Popcorn बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। तो अब हम चिकन को बाहर निकाल लेंगे और जो बाकी का चिकन रह गया है वो भी हमें इसी तरह से फ्राई कर लेना है मीडियम फ्लेम पर ही। तो अब हम चिकन को बाहर निकाल लेंगे और देखिए फ्रेंड्स, कितना खूबसूरत इसके ऊपर कलर आया है, कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है चिकन। जितना ही देखने में टेस्टी होता है उतना ही खाने में ज़्यादा लजीज होता है। तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा चिकन KFC स्टाइल में। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और KFC style चिकन बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे हमारे चैनल को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपको कुछ अच्छा खाने का मन हो तो KFC style चिकन ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये Restaurant से भी ज़्यादा अच्छा बनता है और बहुत आसानी से बन जाता है घर पर ही। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।